नमस्कार दोस्तों महुराकिश और आप देखने टेक्निक ग्यान चैनल तो आपका भूत्व स्वागत इस प्लेटफार्म के ओपर और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि 5G जो ने ट्रक है वो क्या है और किसको जो मिलने वाला है किस परकार से कहा का पर जो है इसकी प्राइम नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले चैनल को उसके सामने मिलता बेल आइकन दबाने से नोटिफिक्शन आपको मिलते रहेंगे वीडियो के तो आई शुरू करते है तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहां पर यह बता दू कि इंडिया के अंदर मतलब अभ सब्सक्राइब तो 5C में अभी थोड़ा लेट लेगेगा मतलब 3G और 4G के बीच में भी काफी अंतरा लिया पर था तो एक सवाल मैं आप से आपर करूंगा तो उसका जवाब जो है आप कमेंट बोक्स में लिखकर जरूर बताएं आप यूज करते होंगे 4G ने ट्रक को आ यूज करते हैं फिर एरटेल की करते हैं वोड़ाफों की करते हैं आइडिया करते हैं सिर्फ कोमेंट में ये लिखिए आपकी जगय का नाम उसके सामने लिखिए आइडिया एरटेल वोड़ाफों जिसकी बीशीम यूज करते हैं उसके सामने लिख दीजिए स्पीड तो ऐ पेले आया था 1G जिसे हम GPRS बोलते थे नॉर्मल सा एक के इंटरनेट हुआ करता था लेकिन उसके बाद जो आया 2G जिसे EDG भी बोलते हैं और GPRS भी बोलते हैं 2G भी GPRS में ही आता था लेकिन 1G और 2G के अंदर स्पीड का भूच ज़्यादा या पर फरक था 1G के अंदर हमें मिलती थी 13-15 KBPS की स्पीड उसके बाद जब 2G निकल के आया तो 45 से लेकर यहाँ पर 60 KBPS की स्पीड तक हमें मिलती थी फिर निकल के आया 3G 3G के अंदर लग फगे 2-3 MB की स्पीड हमें मिल जाती थी फिर मतलब यह निकल के आया 4G 4G और 3G की स्पीड में ज्यादा यहाँ पर अंतर नहीं है 4G और 3G में मतलब 2 MBPS का फरक आप ले लीजिए मतलब किसी ने ट्रक के अंदर है अगर 3G में 2 MBPS की स्पीड है तो उसमें मतलब 3 MBPS की स्पीड हो जाती है 4G में तो 6 3.5 Mbps मिल जाती है फिर 4 Mbps मिल जाती है बस इतना ही है लास्ट ए 4 Mbps है और कहीं कहीं पर जो ज्यादा मतलब हाई लेवल की सिटीज है उनके इंदरोर ज्यादा इस वीडिया पर मिल जाती है लेकिन हम बात कर रहे हैं 5C की तो 5G में और 4G में 3G में बहुत जादा फरक है अगर आप एक मूवी डाउनलोड करते हैं एक के 4G ने ट्रक के साथ तो आपको लगते हैं 5-10 मिनट लेकिन 5C में अभी तक चितनी भी न्यूज मैंने पड़ी है उनमें शिर्फ यह बताया जा रहा है मतलब मूवी के साथ इसे इसकी स्पीड को की 4 या 5 सेकेंड या फिर लाश 10 सेकेंड यहां पर बता रहे हैं कि एक मूवी आराम से डाउनलोड हो जाती है मूवी साइज यहां पर बताई जा रहे है 1.5 GB मतलब 1.5 GB की एक मूवी लग भगे 10 से या फिर 15 सेकेंड लगा कर चलिए इतने टाइम में जो ह है वो बहुत ज्यादा है मतलब इंटरनेट कनेक्टिविटी की जो स्पीड है वो बहुत ही ज्यादा यहां पर हो जाती है पहले भी जो है मैंने एक वीडियो बनाया था 5G को लेकर उसके अंदर हो सकता थोड़ी सी जानकारी कम हो लेकिन अभी हम और ज्यादा बात करते हैं उसके अंदर मतलब इधर उदर से कनेक्टिविटी के अंदर जो है पीछे की जो सर्वर्स की स्पीड है काफे बार आप सौचते हैं कि हमारे पास 4G है लेकिन हम कुछ डाउनलोड कर रहे है तो स्पीड जो है शिर्फ के बीपेस में आ रही है कुछ के बीपेस 30 के बीपेस या फिर 200-300 के बीपेस तो उसका मतलब कारण यह है कि जो पीछे से जो सर्वर है जिस सर्वर का आप यूज़ कर रहे है फिर जिस वेबसाइट का सर्वर है उस सर्वर के अंदर अभी इतनी स्पीड मतलब उदर से खोली नहीं गई है तो इसी साब की बात हमने पहले वाले यहां जानने के लिए पहले वाला वीडियो देखिए और अच्टा जानने के लिए अधी वाला वीडियो देखते रही है तो 5G की बात हम कर रहे हैं 5G को या तो मतलब जहां पर टावर लगे हुए है कुछ कंपनियों के उनके ऊपर लगाया जाएगा अभी एक बैलून वा द्रोन्स का यूज़ कर सकते हैं तो एक ड्रोन जो है 10-12 गंटे तक आराम से उपर घूम सकता है और 5G ने टर प्रोवाइट करवा देगा उसके बाद वो निकल लेगा और भी कापी फाइदे हैं जो है 5G के यापर फोने वाला है इसकी स्पीड जो है बहुत ज्यादा यापर कनेक्टिविटी की इंटेल ने भी जो है 5C का यहाँ पर जो CPU और मोडेम बना लिया है Qualcomm जो CPU बनाती है कंपनी उन्होंने भी जो है इसका एक मोडेम बना लिया है 5C का और एक मोबाइल भी बनाकर इसकी टेस्टिंग कर रहे हैं तो यह चल रहा चाइना के अंदर और उदर जापान के अंदर भी चल रहा है तो चाइना और जापान दोनों लगे हुए हैं 5C की टेस्टिंग करने में तो काफी सारी स्पीड हमें मिल जाएगी काफी ज्यादा कनेक्टिविटी हो जाएगी कम्यूनिकेशन की स्पीड भट जाएगी अभी जो हम कुछी वाट्सप से मेसेज भी करते हैं या फिर कोई मेल वगेरा करते हैं थोड़ा सा टैम उसमें लगता लेगी 5G किनेक्टिविटी के बाद जो है यह मेल वाले सिस्टम या फिर यह वाट्सप वाले सिस्टम है यह बदलने वाले सब कुछ जो है एक के लाइव चलने वाला जैसे कि हम आसपास ही है आवाज लगाते है एक दूसरे को हलो है उसी परकार से सिस्टम यहाँ पर होने वाला है तो आर्टिफीशिल इंटेलिजेंस के साथ जो हैं पर 5G काम करने वाला है सिरफ आपको आवाज लखा गया कि 2020 था कि 5G को लाने की यहां पर मुहिन चल रही है लेकिन इंडिया के अंदर लगफा गई या फिर काफी सारी और वी कंट्रीज हैं उनके अंदर 2023 या फिर 2025 तक 5C निकल के आएगा तो दोस्तों 5C की न्यूज इतनी थी जितनी वेब साइट और जो कंपनी की व हाला है क्या मत्लब इसमें इस पीड रहने वाली है तो थोड़ी भूवित बात ला तो हमने इसकी कर ही लिए लेकिन आने के बात पता नहीं क्या होने वाला है गया भी तो जितनी मतलब तेस्टिंग और चल रहे हैं आप से हमने आपर बात की हैं, तो समझ में आ गया होगा आपको चैनल को सिस्क्राइब जरूत कर लें, ऐसे वीडियो रोज आते रहते हैं, लाइक कर दें वीडियो को, शेर कर दें, अगर आपका कोई सवाल, कोई शुजाव अभी भी बाकी है, कुछ पूछना चाहते हैं, त आप भेज सकते हैं मेरे फेस्बुक पेज पर, तब तक के लिए जैहिन और फंदे माकरम